मैं हूँ बिजनिश टाइकुन एक वार पहले की तरह आज फिर हाजर हूँ आपके लिए एक नए वीडियो लेकर दोस्तों कौन सा सेयर बाइकर है जो बड़ेगा 100 रुपे से कम का सेयर है बहुत अच्छा सेयर है इसको आप एक वार बाइकर करके बस भूल जाएए और pourquoi पोट फोलियो में चार चान अपने अपी लगए जायेंगे कंम का मिद्धो इस वीडियो को पूरा देखना इसमें आपको एक सेयर बताऊंगा जो जो कब बाई करना है इसको पूरा देखना इसे बताऊंगा मैं कब बाई करना है कैसे क्यों बाई करना है जिससे कि यह सेर बड़े तो आए चलते हैं स्टॉक की तरफ दोस्तो जो पिछली वीडियो मैंने आपको अपलोड की है बहुत से दर्शकों ने उसे सवाल भी की है कौन से डीमेट अकाउंट में एकाउंट खोला है डीमेट एकाउंट कैसे खोला है इसके लिए मैं नया वीडियो बनाऊंगा और जैसा कि कोई भी आप ब्रोकर के थ्रू एडीमेट एकाउंट खोल सकते हैं दोस्तो वैसे मेरा एकाउंट जैरोदा में और आपको जो अच्छा लगे जो आपके साथ से कम कपलता हूं उसमें आप एकाउंट में फैसे लगाई ये और ढालिये मेरा जैरोदा में इस ऐर का नाम है मुकंत लिम्टेट मपकर देख रहा है आपको मगद करेंगे वकंत लिम्टेट आप खुल है यह है दोस्तों बंबर उपेशा स्वेज देख है में इस सेहर को मैंने आज आपका मल्टिवेगर के तौर पर चुना हुआ है देखते हैं आपने एक महीने के इसमें एक महीने में बढ़ा हुआ है तीन महीने में भी बढ़ रहा है एक साल में भी एक साल में कितना हुआ है 50 रुपए से लेके 90 रुपए तक गया है दोस्तों यह सेयर बढ़ रहा है भाग रहा है डिलीवरी में चलते हैं डिलीवरी भी इसके अच्छी कासी हुई है और आगे टेक्निकल पर देखते हैं पर्फॉमेंस पर्फॉमेंस देखिए पहुंस साल में 223-224 परसेंट बताइए कितने वागा है यह जोड़ते गोरे पर बैड लगाएंगे अपन तो आज वो भी ऐसा आईपी के माति हमसे कि कम भी हो जाए और बढ़ता रहे तो भी मिले दोस्तों देखना एक साल में 77 दो साल में 143 साल में 156 जो गोड़ा बढ़ रहा है इसका लेबल देखते हैं बावन वीक्स बावन वीक्स 91.40 बावन वीक्स पर चल रहा है जे और इसका अधा 45 बावन वीक्स लोगा है दोस्तों डवल हो गया है सहर इंडिकेटर्स देखते हैं इंडिकेटर्स भी आपको खुल या नेट शाला से लो जलता है कि इतना से लो दोस्तों इंडिकेटर्स खुलाई नहीं है तो आगे चलते हैं सेक्टर कौन सा है आयरेन स्टील लोहे का काम करता है और स्टील का काम करता है इंडिस्ट्री स्टील इंडिकेटर्स समझिये मार्केट केप 1275 करोड़ अच्छा है कि इपीएस माइनस में है बुक बैल्यू बारा पॉइंट अठाइस सब्सक्राइब रिजल्ट में चलते हैं सर रिजल्ट में देखते हैं इसको रिजल्ट में मेटरी कम अरे यार इसको मैंने क्यों चूज किया है एक साल देखो सात सो सतर पॉइंट असी अभी एन्यूल देखते हैं के तीन-2107 में इसकी नेट सेल बढ़ी हुई है तो सेर इसकी नेट सेल बढ़ती है मदद जो दुकान चलती अ क्रीज नहीं है अच्छी चलती है और उसका वह बढ़गे गी कि उसका प्राइज भी ज्यादा आएंगे इसकी विक्री ज्यादा है वो दुकान अच्छे जलती है आप देखिए अनुवल मैंने सेलेक्ट कर रहा है एनुवल भी देखो तीन दर तरह में वो भी थोड़ा सा कम है लेकिन है बड़ा और देखते हैं इसमें एवी टिटा 306.36 टेक्स इंटरस्ट नेट प्रॉफिट वो माइनस में है दोस्तों यह कंपनी बहुत बढ़िया है और रेटियो देखते हैं रेटियो इसका रेटियो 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 इसका कंपनी का नाम है मुकंद M.U.K.A.N.D. द्वारा भी बता सकता हूं मैं आपको बता रहा हूं और डिस्किप्शन में भी डाल दूँगा देखिए इसको फाइनेशल में चलते हैं बैलेंस इट 45 नवासी तीन दो यार सत्रा में शेयर वोल्डिंग पर चलते हैं शेयर वोल्डिंग पर तेंग पैटन पर प्रमोटर देखिए प्रमोटर पर क्लिक करते हैं कि प्रमोटर ने भी इतने इससा बड़ा हुआ है मतलब इसका प्रमोटर भी जानता है कि कंपनी मेरी बहुत अच्छी है देखिए एक अत्र पॉंट शेक्स्टी एट से एक अत्र पॉंट शेक्स्टी नाइन मतलब शेयर जरूल भागेगा दोस्तो आगे चलते हैं शेयर होल्डर के तरफ देखिए आप प्रमोटर ग्रूप पब्लिक में युज शेयर ले हुए हैं इस कि तरफ चलते हैं इसके की तरफ चलते हैं देखा हुआ है इसको अपडेट पर देखते हैं देखो एक सेयर और हैप्री बन सेयर मतला इस पर मॉनस दिया हुआ है इस कंपनी को और बहुत अच्छा लिपिडेंट भी मिला है आगे फिट्स पर चलते हैं फिट्स में दो ऐसा कुछ नहीं होता बाकी यूँ बताया आता है कि मुद्वेंग एवरेश पर इसमें गल रुख चकी है दोस्तों इस सेयर को भाई करने के लिए दो कारण है क्योंकि एक सेयर जल्दी भाग रहा है और बहुत अच्छा भागेगा और दूसरा इसकी नेट सेल्स बढ़ी हुई है जिसकी नेट सेल्स बढ़ती है वो सेयर जरूल भागेगा और इसकी दुपान अच्छी चलती है वो जरूल तरह की करेगा दोस्तो इस सेर को जलूल बाय करिए वो भी SIB के माध्यम से 500-1000 रुपे लगाईए ज्यादा मत लगाईए दिरी दिरे आपका रिस्क की भी कमना होता जाएगा और आपका पोटफोलियो भी बढ़ता जाएगा और आप दिरी दिरे करूल पती बनने की अगार पर चल पढ़ें इसे मेरे वीडियो को देखती रहिए लाइक करती रहिए चलिल को सब्सक्राइब कीजिए इसे मैं आगे बढ़ता रहूं